वैसे तो BTS के मेंबर्स ने कई बार बोला है कि वो किसी स्पेसिफिक रिलीजिन को फॉलो नहीं करते इस्पेशली बात करी जाए BTS के लीडर RM की तो उनका हमेशा से ही कहना है कि वो इन सब चीजों में विश्वास नहीं रखते लेकिन डीसेंटली एक क्लिप को देखने के बाद कई सरे आरमी इसका कहना है कि शायद हमारे RM मुस्लिम कम्यूनिटी और रिलीजिन को फॉलो करते हैं कई सरे लोगों ने तो ये तक कह दिया है कि RM ने अपने घर में मौस्क्यू बना रखता है लेकिन ऐसा क्यों कहा जा रहा है वो जानने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए साथी साथ BTS की सबसे मज़िदार और फणी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल एडूफेक्स रियक्शन से जुड़ जाईए जिसका लिंक दिस्क्रिप्शन में आप सभी के लिए दिया है तो रिसेंटली BTS का बैंग बैंग कौन का इविंट हुआ था जिसके बाद कई सारी पुरानी क्लिप्स BTS की आर्मीज को देखने मिली और उसके बाद कई सारी आर्मीज रैंडमली भी कई सारी क्लिप्स को देख रही थी और याद कर रही थी कि BTS का वो OT7 वाला टाइम कितना ज़ादा अच्छा था और आरमीज उसे कितना मिस करती है उसी टाइम पर BTS आरमीज को एक क्लिप मिली जहां पर जिमिन आरम के घर से बाहर आ रहे थे और आरम उनको सी ओफ कर रहे थे दोस्तों इस क्लिप में देखा जा सकता है कि आरम के घर के बाहर काफी सारी चपले रखी हूई है और एक डम लाइन से वो सजी हुई है और दोस्तों अचानक से इस कलिप को कई सारे आरमीज ये बोल कर वायरल करने लगी कि आरम के घर में मॉस्क्यू बना हुआ है वो Muslim religion को follow करते हैं लेकिन अगर आपको समझ में नहीं आया कि इसके भी सिका क्या context है और यहाँ पर Moscow कहां है तो basically armies के कहने का यह मतलब था कि आरम ने इस तरीके से लाइन चपल की लगा रिखी एकदम ऐसे कि उसके आगे जैसे चपल जाही नहीं सकती हो जैसे वो कोई sacred place हो कोई मंदर या फिर Moscow इसको आप एक मंदर की तरह भी कह सकते हो लेकिन जादतर armies इसको Moscow के नाम पर viral करे थी जिसके बाद हर जगा यह बात होने लगी कि आरम के घर में Moscow है actually इस पूरी clip में कहीं पर भी Moscow का कोई otherwise जिकर नहीं आया है ना ही आरम के घर में कोई ऐसी चीज़ देखी गई जो कि Muslim community से जुड़ी हो या फिर Moscow का कोई ऐसा proof हो लेकिन बस ये चपलो को इस तरीके से आरम ने सिजा रखा तो तो कई सारे आरमी मजदाक और सारकाजम में इस बात को कह रही थी कि चपले तो ऐसे सजाईयों जैसे कोई मजद या फिर मंदिर हो अंदर और चपन ना जा सके लेकिन कई सारे आरमी को ना misunderstanding हो गई उनको लगा कि इस क्लिप में कोई ऐसा proof है जो कि ये proof करता है कि आरम Muslim community से है या फिर वो Moscow बना रहे घर में तो ये हर जगा पर बहुत viral होने लगी कई सारे लोगों को लगा कि ये religion के नाम पर मजाग करने वाली बात अच्छी नहीं है लेकिन basically यहाँ पर किसी का भी किसी के भी religion sentiments को hurt करने का मतलब नहीं था वो बस इसी तरीके से बोल रहे थे कि आरम ने काफी sophisticated तरीके से चपपलों को सजाया है लेकिन कई सारे आरमी को misunderstanding होगी और वो कहने लगी कि आरम जो है वो Muslim community को follow करते हैं तो अब आप सब मुझे बताओ कि आपका इस वीडियो को लेकर क्या कहना है और जाने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए मिलते हैं आप से अगली वीडियो के साथ